जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, इंडियन air force की हेडक्वार्टर ट्रेनिंग कमांड, जिसका मुख्यालय बेंगलोर में है, ग्रुप सी सिविलियन पोस्ट पर बहुत सारी वैकेंसीज के लिए नोटिफिकेशन जारी कर चुका है। तो इंडियन air force में ग्रुप सी में बहुत सारी पदों पर जो है दोस्तों वैकेंसीज के लिए नोटिफिकेशन आ चुकी है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी भर्ती से संबंधित जो है वो आपको जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस वैकेंसीज में अगर आपको अप्लाई करना है तो आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जो आपकी लास्ट डेट होगी वो क्या होगी। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें दोस्तों कि ये ऑल इंडिया वैकेंसीज हैं और ऑल इंडिया ऑल क्लास इसमें जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप किसी भी कास्ट के हैं, मेल हैं या फीमेल हैं, आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो मेल और फीमेल दोनों के लिए है, ऑल इंडिया भर्ती है, ऑल क्लास भर्ती है। आप किसी भी कास्ट के हैं इस भर्ती के लिए अप्लाई बिल्कुल कर सकते हैं। और इस भर्ती में दोस्तों जो आपका मेन मेन चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी वो मैं आपको बताऊंगा ज़रूर। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस भर्ती के लिए आपको अप्लाई करने के लिए जो एज लिमिट रखी गई है दोस्तों वो है 18 साल से 25 साल के बीच में। उसके बाद में दोस्तों एज पर गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से जो जिस कैटेगरी के लिए एज में रिलैक्सेशन है वो भी दिया गया है। आप देख सकते हैं 3 साल का रिलैक्सेशन है एज में ओबीसी के लिए, 5 साल का है एससी एसटी के लिए और पर्सन विथ डिसेबिलिटी के लिए है 10 ईयर्स का। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों एक्स सर्विसमैन अगर हैं आप तो एक्स सर्विसमैन के लिए भी इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए मौका है। ठीक है, आगे के डिटेल देने से पहले हम आपसे डिस्कस कर लें कि ये जो भर्ती है दोस्तों, वैकेंसीज हैं वो कहाँ कहाँ पर निकली हुई हैं, इंडियन air force की हेडक्वार्टर ट्रेनिंग कमांड के किस किस हॉस्पिटल में निकली हुई हैं, किस किस ऑफिस में निकली हुई हैं और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी हैं और कौन कौन से पोस्ट पर जो है वो वैकेंसीज दी गई हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर ये दिया गया है command hospital air force Agram post Bangalore. ठीक है, पोस्टल एड्रेस है ये। अगर आप अपनी एप्लीकेशन फिलअप करते हैं, command hospital sorry commandant command hospital air force Agram post Bengaluru 560007 pin code है। इस पते पर आपके लिए जो है वो अपनी एप्लीकेशन को भेजना है। कौन कौन से पदों के लिए? आया, वार्ड सहायिका, कुक, ओजी और हाउसकीपिंग स्टाफ। ठीक है, तो आया, कुक और हाउसकीपिंग स्टाफ के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस पते पर अपनी एप्लीकेशंस के लिए भेज सकते हैं। ठीक है, भर्ती की लास्ट डेट क्या होगी वो भी आपको बताएंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं दोस्तों यहाँ पर 4। ठीक है, जिसमें 2 आया की हैं, एक कुक की है और एक हाउसकीपिंग स्टाफ की है। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं Air officer commanding air force Jalahalli, ठीक है, ये भी दोस्तों बेंगलोर में ही है। तो ये air force की स्टेशन है जिसमें दोस्तों एक कुक की वैकेंसी निकली हुई है। अगली वैकेंसी दी गई है दोस्तों air officer commanding air force station Yelahanka Bengaluru, ठीक है। तो ये भी दोस्तों एक air force स्टेशन है येलंका में, जो कि खुद बेंगलोर में ही है। इसमें दोस्तों क्या है कि कुक की दो वैकेंसीज निकली हुई हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों कमांडिंग ऑफिसर ट्रेनिंग कमांड, ठीक है, commanding officer training command air force JC Nagar post Hebbal Bengaluru five six triple zero six. तो इस वैकेंसीज की इस इसमें दोस्तों कौन कौन से पदों पर वैकेंसीज निकली हुई हैं वो मैं आपको बता दूं। इसमें एक वैकेंसी है कुक की, एक वैकेंसी है सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर की, यानी कि एक वैकेंसी ड्राइवर की है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है वो दो वैकेंसीज निकली हुई हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम air force sorry air officer commanding air force Tambaram Chennai. ये जो वैकेंसी है वो चेन्नई में निकली हुई हैं दोस्तों। तो कुक ओजी की यहाँ पर तीन वैकेंसीज हैं, ड्राइवर की एक वैकेंसी है और हाउसकीपिंग स्टाफ की एक वैकेंसी है। अब बात करते हैं दोस्तों air officer commanding air force station Hakimpet, ठीक है, ये जो वैकेंसीज हैं वो सिकंदराबाद में हैं और पोस्ट है कुक की और वैकेंसी है एक, ठीक है। तो ये है दोस्तों वैकेंसीज की डिटेल। अब हम आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन और इस भर्ती में अप्लाई अगर आप करना चाहते हैं तो आपकी जो है वो लास्ट डेट हम आपको बता दें कि आप कब तक अप्लाई कर पाएंगे। तो जो ये एड्रेस है दोस्तों यही पोस्टल एड्रेस है, इन्हीं एड्रेस में आपके लिए भेजना है। अगर आप बेंगलोर में अप्लाई करना चाहते हैं तो ये है एड्रेस, चेन्नई में करना चाहते हैं तो ये है और सिकंदराबाद में करना चाहते हैं तो ये है। तो जहाँ पर आपका मन है वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम इनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों, education qualification oblique pay scale for each post, ठीक है। आया यानी कि वार्ड सहायिका के रूप में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं वार्ड सहायिका की पोस्ट के लिए तो आपका जो पे लेवल होगा वो वन होगा और आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों वो है टेंथ पास, ठीक है। उसके बाद में आपको किसी भी नर्सिंग होम या फिर हॉस्पिटल से जो है वो वन ईयर का आपकी ट्रेड का एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है, ओके। चलिए सिविलियन मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर, तो सिविलियन मोटर ट्रांसपोर्ट ड्राइवर की पोस्ट पर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ पास है और उसके साथ साथ आपके पास में दोस्तों driving licence for light and heavy vehicles के लिए होना ज़रूरी है, ठीक है। आपके पास में वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए जो कि लाइट व्हीकल और हैवी व्हीकल दोनों के लिए ही होना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद में आपके पास में दोस्तों must possess professional skill in driving, तो आपका जो स्किल टेस्ट होगा उसमें आपसे ड्राइविंग करा के भी देखी जाएगी, तो आपके लिए ये चीज़ें आनी ज़रूरी हैं, तभी आप ड्राइविंग की पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं कुक ओजी यानी कि ऑर्डिनरी ग्रेड। तो कुक ओजी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका जो पे लेवल होगा दोस्तों वो होगा टू और आपका मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ क्लास पास होना ज़रूरी है और इस सर्टिफिकेट और diploma in catering one year experience in trade. तो आपकी जो ट्रेड है कुक की, उसमें आपके पास में एक सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा होना ज़रूरी है कैटरिंग का, जो कि आपके वन ईयर एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं हाउसकीपिंग स्टाफ की। तो हाउसकीपिंग स्टाफ के लिए आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका पे लेवल है दोस्तों एक और मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ पास होना ज़रूरी है, ठीक है। तो इनकी सभी पदों की जो है वो मैंने आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता दी है। और अब बात करते हैं दोस्तों आपका जो सिलेबस होगा, सिलेबस की बात भी आपसे कर लेते हैं। तो आपका रिटन एग्जाम होगा, उसमें आपका सिलेबस क्या क्या होगा दोस्तों, general intelligence, reasoning, numerical aptitude, general English, general awareness, trade oblique post related question, ठीक है, ये ये चीज़ें होंगी। अगर आप किसी भी ट्रेड में अप्लाई कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ की, जो है लास्ट डेट फॉर अप्लाई। तो दोस्तों the last date for receipt of application from thirty days from the date of publication of the advertisement in employment news oblique Rozgar Samachar. तो अब आपको मैं दिखा दूं कि ये बोल रहे हैं जो फर्स्ट डे होगा रोजगार समाचार में ये नोटिफिकेशन पोस्ट करने का यानी कि छपने का, उससे तीस दिन तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अट्ठारह जून के लिए दोस्तों जो है वो ये नोटिफिकेशन अप्लाई सॉरी ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर निकला है। तो अट्ठारह से तीस दिन आगे जाएंगे तो सत्रह जुलाई तक आप इसमें जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, और अगर चैनल पर नए हैं और इसी तरह की भर्ती की अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर जरूर करें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।